आहिए आज हम आपको बताते हैं कि थाइराइट का हमारे शरीर पर क्या रभाव परता है और ये जाज कौन करता है और किस बिमारी के लिए इसका टेस्ट किया जाता है थाइराइड गले में इस्तिदे ग्रंथी का नाम है ये ग्लेंड गले के आगे के हिस्से में मौझूद होती है और इसका आकार एक तितली की भाती होता है यहे शरीर में कई तरह की मेटाबाले क्रियाओं का नियंतरन करती है थाइराइड ग्रंथी में खराबी आने से घेंगा जैसे गले के बढ़ने से लेकर कैंसर होने तक का खतरा हो जाता है लेकिन थाइराइड ग्रंथी में खराबी आने से जो समस्या आती है उसमें थाइराइड हर्मोस का सही मात्रा में इस्तरवित ना होना है जिसके कारण समस् आती है थाइराइड ग्रंथी की ऐसी अवस्था में जाज करवानी जरूरी है जाज के लिए प्रश्चिक्षित लेब टेक्निशन की जर्वत होती है इसके प्रश्चिक्षर में डेपयमाई पिछले 22 वर्षों से अपनी सेवाई दे रहा है इच्छुप विध्धार्ती इस क स्पोर्स का लाव दिल्ली पेरामेडिकल एंड मैनेजमेंट इंस्टिट्यूट से ले सकते हैं आज हम थाइराइड ग्रंथी के आसंतुलित होने के कारण की जानकारी दे रही है कारण जर्वत से अधिक थाइराइड ग्रंथी से हार्मोन का पैदा होना या इस्तरावित हो बार बार मलते आगने की शंका, पतला मलाना, सोने में दिक्कत होना, दोहरी दृष्टी की समस्या, आँखों का बाहर निकलना, बालों की समस्या जैसे तूटना, पतला होना और जणना, दिल की धड़कन बढ़ना, विशेश कर व्रद्धा लोगों में, मासे की स्तराब में अ बातों का कांपना, पसीना आना और तच्छा का पतला होना, थाइराइड के बच्चाओं के लिए फास्टिंग नहीं करनी चाहिए, अधिक असरत ना करें, एकसरे से अपने को बच्चाए रखें, इसके साथ ही धूमरपान से बच्चें, अगर थाइराइड आपके वन्श जानुगत है, तो आप अपने खून की समय समय पर जाच कराते रहें, और प्लास्टिक के बोतलों में और प्लास्टिक के प्लेटों में खाना खाने से खास्वार पर बचें, थाइराइड गरंथी के खून के नमूनी को बाजू से सिरिंज के जर्ये निकालते हैं, रख के म पर कसकते हैं, प्लास्टिक के खास्टिक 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 झाल झाल सर, बिठाई काईए सर, बिठाई ने बारभी पास कर लिया, आगे की पढ़ाई का क्या सोचा, अरे कहा गुंजाईश है, ना, जोरण गुंजाईश की नहीं, समझदारी की, अरे आज ही बिठाई का एड़िशन, डीपी एमाई में करा दीजे, बठे, पिछले 20 सालों से पेर के साथ सुनिश्चित रोजगार